बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं 10th class mathematics exercise है हमारी 2.8। स्टार्ट करेंगे पहले क्वेश्चन से। question 1 में कहा जा रहा है the product of two positive consecutive number is 182, find the numbers. दो नंबर्स को हमने फाइंड करना है, उनकी जो मल्टीप्लिकेशन है यानी उनकी जो प्रोडक्ट है वो इक्वल टू 182 है। दोनों नंबर पॉजिटिव हैं और कंसेक्टिव हैं। कंसेक्टिव नंबर कौन से होते हैं बच्चों? वो नंबर जो लगातार चल रहे होते हैं, जैसे 2 के बाद 3 कंसेक्टिव है, 4 के बाद 5 कंसेक्टिव है, 6 के बाद 7 कंसेक्टिव है, ठीक है, यानी हम कंसेक्टिव नंबर्स कहते हैं। ओके, यहाँ मैं बता देता हूँ आपको, 2 और 3 क्या है, कंसेक्टिव हैं। 3 और 4 की बात कर लें, ये दोनों कंसेक्टिव हैं। 5 और 6 की बात कर लें तो ये भी क्या है, कंसेक्टिव नंबर्स में आ जाते हैं, ठीक है। ओके, यानी लगातार आने वाली, इसमें कोई भी नंबर मिस नहीं है। अगर मैं 4 और 6 की बात करता हूँ तो ये कंसेक्टिव नहीं होंगे क्योंकि 5 सेंटर से मिस हो गया, ठीक है। ओके, अब कहा जा रहा है जो कंडीशन है क्वेश्चन की कि दोनों नंबर्स को आप मल्टीप्लाई करें तो आपको रिजल्ट मिलता है 182, ठीक है। अब हमें वो नंबर फाइंड करने हैं, तो हम पहले सपोज करते हैं कि हमारा जो नंबर है ना वो x है। पहला नंबर क्या है, x। दूसरा नंबर क्या होगा, x प्लस वन। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने ऐसा क्यों लिखा। कंसेक्टिव नंबर बच्चों ऐसे ही मिलते हैं, एक नंबर में आप 1 ऐड करेंगे तो उससे वेरी नेक्स्ट मिल जाएगा। जैसे देखें यहाँ पर 2 और 3 कंसेक्टिव है ना, 3 कैसे मिला आपको? अगर 2 में प्लस 1 कर दें 3 मिल जाता है। 3 और 4 कंसेक्टिव है तो 4 कैसे मिला आपको? प्रीवियस में 1 ऐड कर दें 3 प्लस 1 4 बन जाता है। 6 कैसे मिला आपको? 5 में प्लस 1 करते हैं। तो इसी तरह अगर एक नंबर हमने x सपोज किया है तो दूसरा फिर क्या होगा, x में 1 ऐड कर दें। तो इस तरह से आपने एक को x सपोज करना है, दूसरे को x प्लस 1, ठीक है। अब इनकी प्रोडक्ट कितनी है, 182, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे हम according to condition, x multiply by x plus 1 is equals to 182, ये आ गया। अब क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई कर लो, x का स्क्वायर बन जाएगा x इंटू एक्स, एक्स का स्क्वायर प्लस x इंटू 1 बन जाएगा x and that is equals to 182, ठीक है। अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आने के लिए, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, इसको इधर ले आएंगे, x का square plus x minus 182 is equals to 0। Okay, अब हमने इसको क्या करना है, चाहो तो इस पर क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा लो अगर आपको वो आता है, चाहो तो फैक्टराइज कर लो, चाहो तो कंप्लीटिंग स्क्वायर से सॉल्व कर लो, जो मेथड आपको आता है उससे सॉल्व करके x की वैल्यूज़ निकालो। मैं यहाँ आपको फैक्टराइज कराऊंगा क्योंकि फैक्टराइज करना आसान होता है, ठीक है। फैक्टराइज करने के लिए क्या करते हैं, आप मिड टर्म को ब्रेक करते हैं, ठीक है, मिड टर्म को ब्रेक करते हैं। दो ऐसे नंबर सेलेक्ट करेंगे जिनको ऐड करने से आपको ये मिले और मल्टीप्लाई करने से ये मिले। अब बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे प्रॉब्लम होती है कि जब इधर कोई बड़ा नंबर आ जाए, जैसे 182 है या 400, 500 आ जाता है, तो फैक्टराइजेशन करना मुश्किल हो जाती है। मैं आपके लिए आसान ट्रिक लाया हूँ, ठीक है। अब देखिए ये आपके पास यहाँ पर तो कोई नंबर नहीं है तो मतलब 1 है, वन को 82 से मल्टीप्लाई करने तो 182 ही बनता है, ठीक है। आपने क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले एक ब्रैकेट बनानी है, उधर लिखना है 182 और साथ में कोमा लगा के लिख देना है 1। एक पेयर आपका ये है। उसके बाद क्या करना है आपने, ये 182 जिस पे डिवाइड होता है ना, कोई छोटा से छोटा नंबर आप सेलेक्ट करें, 2 पे डिवाइड होता है तो आप इसको 2 पे डिवाइड करें, मिलेगा 91। अब जिस नंबर से इसको डिवाइड किया ना, उसी नंबर से इसको मल्टीप्लाई कर दो। मैंने इसको 2 से डिवाइड किया तो 91 मिला, इसको फिर 2 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे पास 2 आ जाएगा। ये आ गया हमारे पास सेकंड पेयर, ठीक है, ओके। उसके बाद क्या करूंगा, देखूंगा क्या मुझे ये सूट करता है, नहीं सूट करता, फिर आगे चलूंगा। 91 को मैं किससे डिवाइड करूं, 2 पे नहीं जाता, 3 पे नहीं जाता, 4 पे नहीं जाता, 5 पे नहीं जाता, 6 पे नहीं जाता, 7 पे चला जाता है। तो सेवन थर्टीन दा नाइन्टी वन होता है। मैंने 13 से इसको 7 से डिवाइड किया, मुझे मिला 13। अब इसको 7 से डिवाइड किया तो इसको 7 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, 14 बन जाएगा, ठीक है। ये सबसे आसान तरीका अगर आपके पास कोई बड़ा नंबर यहाँ पर आ जाता है उसके फैक्टर्स बनाने के लिए, ठीक है। अब मैं देखूंगा क्या मेरे लिए ये सूटेबल है। तो देखें ये नंबर है नेगेटिव, ठीक है, तो इन दोनों नंबर्स को माइनस करने से मुझे यहाँ वाली वैल्यू मिलनी चाहिए मिड टर्म। 14 माइनस 13 करूँगा तो 1 मिल जाता है, ठीक है, तो 1 आ गया यहाँ पर। और 14 को 13 से मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे 182 मिलता है। तो आसान तरीके बच्चों, सिंपली इस ट्रिक को यूज़ कर लो। मैं एक बार फिर से बता दूं, जो भी आपके पास ये नंबर आया यहाँ लिख दें और यहाँ उसके साथ 1 लिखें। एक नंबर छोटे से छोटा, इससे उसको डिवाइड करें और इससे मल्टीप्लाई करते जाएं। अगर नहीं आपके यूज़ में वो फैक्टर आता तो फिर आपको your number देखें छोटा से छोटा जिस पे ये डिवाइड चला जाए, ठीक है। जैसे ये 7 पे चला गया, इसको 7 से डिवाइड किया तो इसको 7 से मल्टीप्लाई कर दें, बस ऐसे करते जाएंगे तो आपके पास कोई बड़े से बड़ा नंबर भी है उसके फैक्टर्स भी आप बड़ी आसानी से फाइंड कर सकते हैं। ये, ये तरीका हम वहाँ पर इस्तेमाल करते हैं जहाँ पर इस तरह का कोई बड़ा नंबर आ जाता है, जैसे 400, 1200 इस तरह की वैल्यूज़ आ जाती हैं, ठीक है। ओके जी, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। अब हमें यहाँ पर ये पता चल गया कि 14 और 13 ये हमारे पास एक पेयर बन सकता है। X का स्क्वायर मिड टर्म कैसे ब्रेक करेंगे, देखो अगर मैं यहाँ पर प्लस का 14x कर दूं और माइनस का 13x करूं, ठीक है, तो 14x माइनस 13x क्या मिलता है, वापस आपको x मिलेगा, ठीक है। साइन बनाते हुए गलती नहीं करनी बच्चों, चेक कर लिया करो। अगर मैं प्लस का 14 रखूं माइनस का 13 रखूं तो मुझे प्लस का x मिलता है, बस ठीक हो गया। और माइनस का 182 आपने वैसे ही लिख देना है यहाँ पर, इज इक्वल टू ज़ीरो। उसके बाद आपने पेयर बनाने हैं, ये पहला पेयर आ गया और ये आ गया हमारे पास दूसरा पेयर। इसमें x का स्क्वायर है, इसमें x है, तो यहाँ से x कॉमन चला जाएगा, x प्लस फोर्टीन आ जाएगा, ठीक है, ओके। अब यहाँ से आपने देखो कुछ ऐसा कॉमन लेना है कि कॉमन लेने के बाद जैसी ब्रैकेट यहाँ मिली है वैसी ब्रैकेट यहाँ भी मिले। तो यहाँ पर हमें सिर्फ x चाहिए तो माइनस भी कॉमन लेना है हमने और 13 भी कॉमन लेना है। माइनस थर्टीन कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर सिर्फ रह जाएगा x। आप याद रखो जब माइनस कॉमन लेते हैं ना बेटा तो साइन दोनों चेंज हो जाएंगे। ये माइनस का था ना, देखिए प्लस का हो गया, यहाँ से भी आप इसका माइनस कॉमन लेंगे तो यहाँ पर प्लस आ जाएगा, ठीक है। अब 13 को 182 से डिवाइड करेंगे तो आंसर मिलेगा 14।
ठीक है, ये हमारे पास फैक्टर्स आ गए। ओके, अब एक ये वाला पार्ट है, दूसरा ये वाला पार्ट है, इन दोनों के अंदर x प्लस फोर्टीन वाली ब्रैकेट कॉमन है, तो ये ब्रैकेट हम कॉमन ले लेंगे। x प्लस फोर्टीन की पूरी ब्रैकेट कॉमन ले ली, पीछे क्या बचा फिर हमारे पास, यहाँ से x बचा माइनस और यहाँ पर थर्टीन बचा। ठीक है, दैट इज़ द फैक्टराइजेशन. अलग अलग इक्वल टू जीरो रखो, x plus fourteen is equal to zero करो और x माइनस थर्टीन भी इक्वल टू जीरो कर दो, तो x की वैल्यू क्या मिल जाएगी, प्लस का थर्टीन मिल जाएगी। यहाँ पर x की वैल्यू क्या मिल जाएगी, माइनस का फोर्टीन मिल जाएगी। ठीक है, अब ये दो वैल्यूज़ हमारे पास x की आ गई, लेकिन हमें यहाँ बताया गया था number of positive number, these are positive number, negative नहीं लेंगे फिर, तो जो नेगेटिव है उसको हम रिजेक्ट कर देंगे, ये रिजेक्ट कर दी x की वैल्यू और इसको हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो एक नंबर आपके पास क्या आ गया आंसर में, x is equals to thirteen. तो उससे नेक्स्ट नंबर कैसे मिलता है, वन ऐड करके, तो फिर x प्लस वन क्या होगा आपके पास, फोर्टीन। तो x प्लस वन वाला नंबर आपके पास क्या आ जाएगा, thirteen plus one that is fourteen. ठीक है, दोनों कंसेक्टिव नंबर थे ना, अगर आपको x की वैल्यू पता चल गई है ये थर्टीन है, तो उससे वेरी नेक्स्ट कैसे मिलता है, वन ऐड करके, तो आपके पास थर्टीन और फोर्टीन ये दोनों नंबर आ गए हैं। आप इनको मल्टीप्लाई भी करके देखेंगे तो आपको वन हंड्रेड एंड एटी टू ही मिलेगा। question number 2, बच्चे question number 2 में कहा जा रहा है the sum of square of three consecutive numbers is sixty seventy seven, find them. तीन नंबर है जो कि कंसेक्टिव है, मतलब ये पहले भी बता चुका हूँ जो लगातार आने वाले नंबर होते हैं, जैसे फोर्टीन के बाद फिफ्टीन है, फिफ्टीन के बाद सिक्सटीन है। ठीक है, अब ज़रा अगर आप गौर करें बच्चों कि अगर एक नंबर फोर्टीन है ना, तो उससे नेक्स्ट कैसे मिल रहा है, फोर्टीन में प्लस वन करने से ऐड। ठीक है, उससे नेक्स्ट कैसे मिल रहा है, फोर्टीन में अगर आप टू ऐड करेंगे तो उससे नेक्स्ट मिल जाएगा। ठीक है, ये देखें फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन बन जाता है। इसी तरह से अगर अननोन नंबर है एक, तो उसको हम एक्स कह देते हैं। ठीक है, उससे नेक्स्ट कैसे मिलेगा, एक्स प्लस वन और उससे नेक्स्ट एक्स प्लस टू। ठीक है, इसीलिए हमने तीनों जो अननोन नंबर थे उनको सपोज किया कि एक एक्स है, दूसरा एक्स प्लस वन और तीसरा एक्स प्लस टू है। अब कहा जा रहा है कंडीशन ऑफ क्वेश्चन के मुताबिक कि इनके स्क्वायर का सम सेवेंटी सेवन के इक्वल है। तो हम लिखते हैं इसको, ये पहले नंबर का स्क्वायर प्लस ये दूसरे नंबर का स्क्वायर प्लस ये तीसरे नंबर का स्क्वायर, और ये सब किसके इक्वल है, इक्वल टू सेवेंटी सेवन है। ठीक है, अब आपने क्या करना है, इसके स्क्वायर्स को ओपन करना है और सॉल्व करना है, इसको सिंप्लीफाई करना है। एक्स का स्क्वायर एज इट इज रहेगा, प्लस इसको ओपन करेंगे तो a plus b whole square के फॉर्मूले से ये ओपन होगा, एक्स का square plus two x plus one आएगा। फिर जब आप इसको ओपन करेंगे तो आपके पास आएगा प्लस एक्स का square plus four x plus का four is equals to seventy seven. अब करते हैं इसको सॉल्व, ये एक्स का स्क्वायर, ये भी एक्स का स्क्वायर और ये भी एक्स का स्क्वायर, ये हो जाएंगे थ्री एक्स का स्क्वायर, तीनों ऐड हो गए। ठीक है, उसके बाद ये टू एक्स और ये फोर एक्स कितने हो गए हमारे पास बच्चों, सिक्स एक्स हो जाएंगे, देखें प्लस का सिक्स एक्स हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ये वन है और ये यहाँ पर क्या है, फोर है। वन प्लस फोर बन जाता है five and that is equal to seventy seven. अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए सेवेंटी सेवन को हम इधर ले आएंगे, थ्री एक्स का square plus six x plus का फाइव और माइनस का seventy seven is equal to zero बन जाएगा। थ्री एक्स का square plus six x minus का सेवेंटी टू, क्योंकि सेवेंटी सेवन में से फाइव गए तो सेवेंटी टू बचता है, माइनस का क्योंकि बड़ी रकम के साथ माइनस है। ओके, अब देखिए ये फर्दर सिंप्लीफाई हो सकता है या नहीं हो सकता। ये थ्री, ये सिक्स और ये सेवेंटी टू तीनों थ्री के टेबल पे जाते हैं, तो आप इसको थ्री से डिवाइड कर लें ताकि फर्दर ये सिंप्लीफाई हो जाए आपके पास, ठीक है। थ्री थ्री से जाएगा तो एक्स का स्क्वायर बच जाएगा, प्लस यहाँ पर three one the three, three to the six होता है तो टू एक्स आ जाएगा। यहाँ पे देखिए three one the three, three to the six होता है, माइनस टू और वन कैरी आया, टू सिक्स the three, three four the twelve होता है, twenty four is equal to zero आ गया, ठीक है। तो अब आपके पास ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई है, इसको आप सॉल्व करेंगे, चाहे फैक्टराइज कर लें, चाहे क्वाड्रेटिक फार्मूला लगा लें, जो आपको आसान लगता है, ठीक है। तो मैंने आसान तरीका बताया था कि यहाँ पर जो नंबर होता है उसको पहले इससे मल्टीप्लाई कर लें, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, वन है तो ट्वेंटी फोर से मल्टीप्लाई करें, यहाँ पर आपके पास ट्वेंटी फोर आ जाएगा, ठीक है। फैक्टर्स फाइंड करने सबसे आसान ईजी तरीका ये होता है कि साथ में आप कोमा लगाएं और लिखें यहाँ पर वन, ठीक है। अब उसके बाद छोटा से छोटा नंबर जिससे ये डिवाइड हो जाए वो टू है, ठीक है। इससे टू को डिवाइड करें, इसको मल्टीप्लाई करें, बनते जाएंगे आपके पास फैक्टर। तो टू ट्वेल्व द ट्वेंटी फोर होता है, टू से इसको डिवाइड किया, इसको मल्टीप्लाई करो, टू वन द टू, ठीक है। अभी भी हमारा जो रिक्वायर्ड है वो नहीं मिला, फिर टू से जाएगा, टू सिक्स द ट्वेल्व होता है, इससे टू को डिवाइड किया तो इससे टू मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू द फोर होता है, अब हमें मिल जाएगा। ये देखें सिक्स को फोर से मल्टीप्लाई करें तो ट्वेंटी फोर मिल जाता है और सिक्स में से फोर को माइनस करें तो आपको टू भी मिल जाता है। तो आपने ये पेयर यहाँ से ये सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब किसके साथ प्लस लगाना है, किसके साथ माइनस लगाना है, देखो आंसर क्या है यहाँ पर प्लस का टू है। अगर आप प्लस का सिक्स रखेंगे माइनस का फोर रखेंगे तो आपको प्लस का टू आंसर मिलेगा, ठीक है। अगर आप खुदा ना खास्ता माइनस सिक्स कर दें और प्लस का फोर कर दें फिर तो आपको माइनस टू मिलेगा, लेकिन यहाँ पर आपको प्लस टू चाहिए, ठीक है। इसलिए प्लस के साथ सिक्स और माइनस के साथ फोर लगाएंगे आप। एक्स का स्क्वायर और प्लस का सिक्स एक्स माइनस का फोर एक्स माइनस का twenty four is equal to zero, ठीक। अब दो हिस्सों में बांट लें इसको, ऐसे ये दो हम बना दिए हमने जोड़े। यहाँ से कुछ कॉमन लें, क्या कॉमन आता है, इसमें से एक्स कॉमन आ जाएगा, यहाँ पर बच गया एक्स और प्लस का सिक्स बच गया, ठीक है। यहाँ से भी कुछ ऐसा कॉमन लें कि जैसी ब्रैकेट यहाँ बची है वैसी यहाँ पर भी बचे। तो यहाँ एक तो ये माइनस माइनस नहीं होने चाहिए तो माइनस कॉमन ले लेंगे, और फोर भी नहीं होना चाहिए तो माइनस फोर कॉमन ले लिया हमने। यहाँ पर साइन चेंज हो जाएगा, याद रखें जब माइनस कॉमन लेते हैं साइन चेंज हो जाते हैं। यहाँ पर अब प्लस का एक्स आएगा और यहाँ पर प्लस आएगा क्योंकि माइनस कॉमन चला गया। फोर को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करें तो आपको आंसर मिलेगा सिक्स।
is equal to zero, ठीक है। अब फिर ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, इन दोनों में ना देखो ये ब्रैकेट x प्लस सिक्स वाली ब्रैकेट दोनों में कॉमन है, तो हम दोनों से x प्लस सिक्स वाली ब्रैकेट कॉमन ले लेंगे, पूरी ब्रैकेट कॉमन ले लिया हमने। अब ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, बच गया x माइनस ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, बच गया माइनस का four is equal to zero. अब दोनों को अलग अलग जीरो के इक्वल रखिए, x plus six equal to zero, तो x की क्या वैल्यू मिलेगी, x is equal to minus का सिक्स, ठीक है। इसी तरह x माइनस फोर को भी जीरो के इक्वल रखिए तो मिलेगा x is equals to plus का फोर। अब क्योंकि ये नंबर क्या है, पॉजिटिव कंसेक्टिव नंबर है, तो नेगेटिव को हम इग्नोर करेंगे, नेगेटिव नंबर हमारा आंसर नहीं होगा। ये x हमारा पहली वैल्यू आ गई, पहली वैल्यू आ गई हमारे पास x। अब उससे नेक्स्ट नंबर कौन सा हमारे पास, x इक्वल टू आ गया हमारे पास फोर, तो x plus one next consecutive number x plus one क्या होगा, फोर प्लस वन यानी इक्वल टू फाइव होगा। और नेक्स्ट क्या होगा, x प्लस टू, तो four plus two is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, ये बच्चों सिक्स हो जाएगा। तो फोर, फाइव और सिक्स ये तीनों वो कंसेक्टिव नंबर्स हैं, ठीक है, कि जिनको मल्टीप्लाई, जिनके स्केयर्स को ऐड किया जाए तो आपको सेवेंटी सेवन मिलेगा। question number 3, बच्चों question number 3 में कहा जा रहा है sum of five time of a number and square of number is two hundred and four, find the number. उस नंबर को फाइंड करें कि जिसका स्क्वायर प्लस उस नंबर का फाइव टाइम हमारे पास इक्वल हो जाए टू हंड्रेड एंड फोर के। Five time of a number का मतलब क्या है कि आपने उस नंबर को फाइव से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। जैसे हमने फर्ज कर लिया कि वो नंबर क्या है, वो नंबर है एक्स, तो five time of a number five multiply by x, ठीक है, तो ये बन जाएगा फाइव एक्स, ठीक है। अब वो नंबर हमने सपोज किया है एक्स, तो उस नंबर का स्क्वायर क्या होगा, एक्स का स्क्वायर प्लस उस नंबर का फाइव टाइम क्या होगा, फाइव एक्स, और इन दोनों का सम कितना है, टू हंड्रेड एंड फोर। जैसा कि कंडीशन में बताया गया है कि square of a number and five time of a number, इन दोनों को प्लस करेंगे तो टू जीरो फोर मिलेगा, लिख दिया हमने। अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आने के लिए, क्योंकि ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है, स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आने के लिए इसको आप इधर ले आए, एक्स का स्क्वायर प्लस का five x minus two hundred and four is equal to आगे जीरो के, ठीक है बच्चों। ओके, अब आपने इसको क्या करना है, फैक्टराइज कर लेना है। यहाँ पर कोई नंबर है नहीं तो मतलब यहाँ पर वन है। इस नंबर को आप इससे मल्टीप्लाई करते हैं, हमेशा की तरह आप जानते हैं कैसे फैक्टराइज करते हैं, तो one into two hundred and four क्या बन जाएगा, टू हंड्रेड एंड फोर बन जाएगा, ठीक है। ओके, तो देखो जी, अब आपने क्या करना है, इस, अ, माइनस टू हंड्रेड एंड फोर के क्या बनाने हैं, आपने फैक्टर्स बनाने हैं। मैंने बताया था आसान तरीका, बड़ी नंबर्स अब आ जाती हैं, जैसे टू ज़ीरो फोर है तो इस तरह के नंबर्स को फैक्टर बनाना बच्चे थोड़ा परेशान हो जाते हैं। आसान तरीका क्या है कि आपने ऐसे ब्रैकेट लगानी है, इधर लिख लेना है टू ज़ीरो फोर और यहाँ पे लिख लेना है आपने वन, ठीक है। अब आपने क्या करना है, इस नंबर को कोई छोटे से छोटा नंबर जिससे आप इसको डिवाइड कर सकें उसे करें। टू पे जाएगा तो टू वन द टू और जीरो टू टू द फोर होता है, वन जीरो टू। इसको टू से डिवाइड किया, जिस नंबर को इससे डिवाइड किया उसी से इसको मल्टीप्लाई कर लो। इसको टू से डिवाइड किया, इसको टू से मल्टीप्लाई करो, टू वन द टू, तो सेकंड फैक्टर आपके पास ये बन जाएगा, ठीक है। अब ये भी हमारे काम का नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखें फिर इसको टू से डिवाइड करेंगे, two five the ten, two one the two, two से इसको डिवाइड किया, इसको टू से मल्टीप्लाई कर लो, टू टू द फोर, ठीक है। अब ये भी हमारे काम करनी है क्योंकि हमारी मिड टर्म फाइव जो है ना वो इनसे नहीं बनती, ठीक है, प्लस माइनस करने से। अब देखिए यहाँ पर फिर से क्या करेंगे, इसको टू पे नहीं जाता, अब ये थ्री पे जाएगा, थ्री वन द थ्री होता है, टू कैरी आया, टू और वन मिलके बन जाता है twenty one, two seven the three seven the twenty one, ठीक है, थ्री सेवन द ट्वेंटी वन हो गया हमारे पास, कोमा। अब थ्री से इसको डिवाइड किया, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करो, थ्री फोर द कितना होता है ट्वेल्व, तो ये नंबर हमारे काम आ सकता है। ट्वेल्व और सेवनटीन को अगर हम माइनस करें तो हमें फाइव मिल जाता है, ठीक है, क्योंकि ये नंबर नेगेटिव है ना, तो याद रखो जब ये प्रोडक्ट नेगेटिव होती है हमारे पास तो फिर इन नंबर्स को माइनस करने से आपको मिड टर्म मिलनी चाहिए, ठीक है। सेवनटीन माइनस ट्वेल्व करेंगे तो फाइव मिल जाता है। तो अब क्या करना है जी आपने, सेवनटीन और दूसरा आपके पास आ गया ट्वेल्व, इनके साथ कौन से साइन लगाएंगे कि इनको ऐड किया जाए तो आपको फाइव मिल जाए, ठीक है। प्लस का फाइव आपको तभी मिलेगा अगर आप बड़ी रकम के साथ प्लस लगाएं और माइनस का ट्वेल्व, तो क्या मिलेगा, प्लस का सेवनटीन माइनस का ट्वेल्व मिल जाएगा आपके पास प्लस का फाइव। अगर गलती से कभी आपने माइनस लगा दिया तो फिर आप चेक कर लिया करें कि आपका आंसर सही है या गलत है। तो अगर माइनस सेवनटीन लगा दें और प्लस का ट्वेल्व लगाएं तो फिर आपको माइनस फाइव मिलेगा, जबकि यहाँ पर आपको प्लस फाइव चाहिए, इसलिए ये वाला आप रिजेक्ट करेंगे, ठीक है। तो ये अब आएंगी आपकी मिड टर्म ब्रेक हो जाएगी ऐसे, एक्स का स्क्वायर प्लस का सेवनटीन एक्स और माइनस का twelve x minus two zero four is equal to zero, ठीक है। अब ये दो, अ, हमारे पास, अ, पेयर बन गया, पहला पेयर ये बन गया और दूसरा पेयर ये, इनमें से आपने कॉमन ले लेना है, यहाँ से x कॉमन आ जाएगा, x प्लस सेवनटीन। अब यहाँ से कुछ ऐसा कॉमन लेना है कि कॉमन देने के बाद जैसी ब्रैकेट ये है ना वैसे ही ब्रैकेट बचे, तो यहाँ दोनों में माइनस माइनस है, यहाँ पर तो प्लस है, माइनस है नहीं, तो माइनस कॉमन ले लें ताकि साइन चेंज हो जाए। उसके बाद यहाँ पर आपको x चाहिए तो ट्वेल्व भी कॉमन ले लें, माइनस ट्वेल्व यहाँ से आप कॉमन ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पर क्या रह जाएगा, प्लस का एक्स रह जाएगा, माइनस खत्म हो गया क्योंकि माइनस को कॉमन ले लिया गया, यहाँ पर भी माइनस कॉमन गया तो प्लस आ जाएगा। अब ट्वेल्व को आप टू ज़ीरो फोर को ट्वेल्व से डिवाइड करें तो आपको मिलेगा सेवनटीन इज इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। इस तरह से आपके पास ये पेयर बन जाते हैं, इन दोनों पे एक ये पार्ट है, दूसरा ये पार्ट है, इन दोनों पार्ट से आपने देखें इन दोनों में एक एक चीज़ कॉमन है, ये ब्रैकेट, ये दोनों में ब्रैकेट कॉमन है, ये दोनों से आप कॉमन ले लें। X प्लस सेवनटीन की ब्रैकेट को आपने कॉमन ले लेना है, पीछे क्या बचेगा, ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, रह गया x, ठीक है, और माइनस ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, रह गया माइनस का ट्वेल्व इज इक्वल टू जीरो। अब अलग अलग इसको इक्वल टू जीरो करें, x plus seventeen is equal to zero और x माइनस ट्वेल्व भी इक्वल टू जीरो, तो मिलेगा x is equal to minus का seventeen, x is equal to plus का ट्वेल्व मिल गया, ठीक है। अब नेगेटिव वैल्यू को आप इग्नोर करते हैं तो उसको हम रिजेक्ट करेंगे, इस पॉजिटिव वैल्यू को कंसीडर करेंगे, तो वो नंबर क्या है बच्चों, वो नंबर हमारे पास है ट्वेल्व।
Question number 4, the product of 5 less than 3 time of a number and 1 less than 4 time of a number is 7. Find the number. बच्चों एक नंबर हमने फाइंड करना है। अब ये स्टेटमेंट ज़रा बड़े ध्यान से सुननी है आपने, ठीक है, मुश्किल नहीं है, थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड है। यहाँ पे कहा जा रहा है प्रोडक्ट, प्रोडक्ट दो चीज़ों की होती है, ठीक है। रफ वर्क में ना आप ऐसे दो ब्रैकेट्स लगा लें, ठीक है, एक ये और दूसरी हमारे पास ये, ये दो चीज़ें जिनको हमने प्रोडक्ट बनानी है, ठीक है। अब किस किस की प्रोडक्ट है, 5 less than 3 time of a number, एक नंबर के 3 गुना से 5 कम, 5 लेस का मतलब 5 कम, किससे 5 कम, 3 टाइम ऑफ अ नंबर। उस नंबर को हमने फ़र्ज़ किया कि वो x है, तो उसका 3 टाइम का मतलब है थ्री एक्स, और थ्री एक्स से आप माइनस कम कर दें, क्योंकि हमें कहा जा रहा है 5 लेस, 5 कम करना है, किससे 5 कम करना है, 3 टाइम ऑफ अ नंबर, एक नंबर के 3 टाइम से। उस नंबर को हमने x सपोज किया तो फिर थ्री एक्स वो 3 टाइम हो गया और उससे 5 कम कर दिया, ठीक है। एंड 1 less than 4 time of a number, और फो-, उसी नंबर के 4 गुना से 1 कम, वो नंबर हमने x सपोज किया है, उसका 4 गुना का मतलब है फोर एक्स, और 1 लेस का मतलब है कि आपने उससे 1 माइनस कर देना। इस तरह से आपने प्रोडक्ट बनानी है। अब इसको यहाँ पे आप लिख लें, वो नंबर मिल गया हमें थ्री एक्स माइनस का 5 मल्टीप्लाई बाय फोर एक्स माइनस का 1, इन दोनों की जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट इक्वल है 7 के। अब आप क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लीजिए और उससे फिर x की वैल्यू फाइंड करेंगे हम। अब देखिए थ्री एक्स को फोर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा हमें ट्वेल्व एक्स का स्क्वायर, ठीक है। फिर थ्री एक्स को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया तो माइनस का थ्री एक्स मिलेगा। फिर माइनस के फाइव को प्लस के फोर एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस का ट्वेंटी एक्स मिलेगा। Minus five into minus one मिल जाएगा माइनस का five is equal to seven, ठीक है, बल्कि प्लस का 5 मिलेगा, minus five into minus one plus का 5 मिलेगा, ठीक है। अब क्या करेंगे जी, आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लेके आने के लिए 7 को इधर ले आए, ट्वेल्व एक्स का square minus three x and minus twenty, ये बन जाएगा माइनस ट्वेंटी थ्री एक्स। उसके बाद ये प्लस का 5 है, ठीक है, और ये इधर आके माइनस का 7 बन जाएगा, ठीक है, इधर 0 रह गया। ट्वेल्व एक्स का square minus twenty three x और माइनस का 2, क्योंकि प्लस का 5 माइनस का 7 तो बन जाएगा माइनस का 2। अब हमने इसको करना है फैक्टराइज। फैक्टराइज करने का क्या तरीका होता है कि एक्स के स्क्वायर के साथ जो कोफिशिएंट आ रहा है और जो कांस्टेंट नंबर है दोनों को मल्टीप्लाई करके आप वहां लिख लेते हैं। ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर होता है, माइनस का टू मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व क्या होता है, माइनस का 24। अब माइनस ट्वेंटी फोर के आपने फैक्टर्स बनाने हैं, ठीक है। मैंने आपको आसान तरीका बताया था, यहाँ लिखिए 24 और यहाँ लिखिए 1। अब चेक करें, ये तो हमारा पहला पेयर ही सिलेक्ट हो जाता है। देखें 24 में से 1 माइनस करें, क्योंकि ये नेगेटिव है ना, तो इन नम-, इन, इनको आपने माइनस करके मिड टर्म मिलनी चाहिए हमें। अगर ये नंबर पॉजिटिव हो तो फिर इनको प्लस करके हम मिड टर्म फाइंड करते हैं, क्योंकि नंबर नेगेटिव बनता है 12 into minus two minus twenty four, तो 12 में से 1 गया तो 23 मिल गया, हमें इधर से ही पता चल जाएगा, ठीक है, इससे आगे हमें सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। तो दो इसके आ जाएंगे फिर। अब माइनस ट्वेंटी थ्री आने के लिए हमें माइनस लगाना पड़ेगा 24 के साथ और प्लस लगाना पड़ेगा 1 के साथ, तब आपको माइनस ट्वेंटी थ्री मिलेगा। अगर आप बाय मिस्टेक यहाँ प्लस लगा लें 24 और इसके साथ माइनस लगाएं, फिर आपको प्लस का 23 मिलता है, जो कि हमारी मिड टर्म नहीं है, ये माइनस ट्वेंटी थ्री है, तो हम इसको नहीं चूज़ करेंगे, इसको यूज़ करेंगे, ठीक है। तो लिखेंगे जी यहाँ पर ट्वेल्व एक्स का square minus twenty four x plus का x minus two is equal to zero. अब देखिए एक ये पेयर बना लें, दूसरा आप ये पेयर बना लें, इन दोनों में से कॉमन ले लें। यहाँ से twelve, twelve one the twelve, twelve to the twenty four होता है और 12 कॉमन आ जाएगा, साथ में यहाँ पर एक्स का स्क्वायर है और उधर एक एक्स है, तो साथ में एक्स भी कॉमन आ जाएगा। 12 कॉमन चला गया, एक्स के स्क्वायर में से एक एक्स कॉमन चला गया तो एक एक्स बाकी रह गया, माइनस देखिए 24 में से आप 12 का टेबल पढ़े ना, 12 वन द ट्वेल्व, ट्वेल्व टू द ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पर आएगा 2 और एक्स था वो कॉमन चला गया, एक्स माइनस टू। अब इसमें से कुछ ऐसा कॉमन लेना है कि जैसी ब्रैकेट ये बची है वैसी ही यहाँ पर बचे। ये लिखा हुआ है एक्स माइनस टू, तो ये ऑलरेडी एक्स माइनस टू लिखा हुआ है, तो कुछ भी कॉमन लेने की जरूरत नहीं है, तो आप सिंपली फिर यहाँ से 1 कॉमन ले लें, ठीक है, लेकिन कॉमन लाजमी लेना है। एक्स माइनस टू वो वैसी की वैसी ब्रैकेट रहेगी, कोई चेंज उसमें नहीं आएगा। अब देखिए एक ये वाला पार्ट, दूसरा ये पार्ट, इन दोनों के अंदर ये ब्रैकेट कॉमन है एक्स माइनस टू वाली, तो ये पूरी ब्रैकेट ही आप कॉमन ले लीजिए एक्स माइनस टू वाली। अब ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, पीछे बचा हमारे पास ट्वेल्व एक्स प्लस ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, पीछे बचा हमारे पास 1 इज इक्वल टू जीरो, ये आ गया हमारे पास, ठीक है बच्चों। ये दो हमारे पास फैक्टर्स आ गए, अलग अलग जीरो के इक्वल रखिए, x minus two is equal to zero और यहाँ पर रखिए ट्वेल्व एक्स प्लस वन को भी इक्वल टू जीरो रखिए, यहाँ पर एक्स की वैल्यू आपको मिल जाएगी 2, ठीक है, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर जो है वो आप ट्वेल्व एक्स को यहीं रखें, 1 को उधर ले जाए, माइनस वन हो जाएगा, एक्स के लिए क्या करेंगे माइनस वन डिवाइडेड बाय ट्वेल्व हो जाएगा, तो ये आ गया हमारे पास दोनों आंसर। question number 5, बच्चों question number 5 में क्या कहा जा रहा है, the difference of a number and its reciprocal is fifteen by four, find the number. एक नंबर और उसका रेसिप्रोकल का डिफरेंस, डिफरेंस का मतलब होता है आपने माइनस करना है, ठीक है। एक नंबर को उसके रेसिप्रोकल से जब माइनस किया जाता है तो आपको जो रिजल्ट मिलेगा वो फिफ्टीन बाय फोर मिलेगा, वो नंबर हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो according to, uh, condition of the question, अगर हम फर्ज कर लें let the number is is x, अगर वो नंबर x है, ठीक है, तो ये वो नंबर आ गया और ये उसका रेसिप्रोकल यानी उसका उल्ट वन बाय एक्स, इनका डिफरेंस यानी माइनस वो किसके इक्वल है जी हमारे पास, फिफ्टीन डिवाइडेड बाय फोर के, ठीक है। तो अब हमने इसको पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन में चेंज करना है जैसे हम पहले सॉल्व करते आए हैं, ठीक है, और उसके बाद फिर हमने उसकी वैल्यू फाइंड करनी है। जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसके नीचे वन होता है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें, अगर एलसीएम लेना नहीं आता इसको उससे मल्टीप्लाई करें, एक्स का स्केयर आएगा, वन इंटू वन माइनस का वन हो जाएगा क्योंकि सेंटर में माइनस है, और इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लें, x one the x is equals to fifteen divided by four. अब फोर यहाँ डिवाइड हो रहा है, इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक्स इधर डिवाइड हो रहा है, उधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, फोर इंटू एक्स का square minus one cross multiply जिसे कहते हैं हम, एक्स मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन, तो ये बन जाएगा फोर एक्स का स्क्वायर माइनस का फोर एंड ये बन जाएगा फिफ्टीन एक्स। अब इसको standard form of quadratic equation बनाने के लिए इसको इधर ले आएंगे आप, फोर एक्स का स्क्वायर माइनस का फिफ्टीन एक्स हो जाएगा और माइनस का four is equal to zero, ठीक है। ये हमारे पास बन गई क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब हमने इसको फैक्टराइज करना है, फैक्टराइज करते हुए एक्स के स्क्वायर के साथ जो टर्म लिखी हुई है उसे लिख लें यहाँ पर, फोर मल्टीप्लाई बाय ये जो हमारे पास आता है कांस्टेंट माइनस फोर, तो ये बन जाता है माइनस का सिक्सटीन। तो इसके हमने फैक्टर्स बनाने हैं। अब क्योंकि ये नेगेटिव है तो याद रखो वो पेयर ऑफ फैक्टर्स आप सेलेक्ट करेंगे जिसको माइनस करने से आपको मिड टर्म मिले। तो पहला फैक्टर क्या बनता है हमारे पास, सिक्सटीन इंटू वन, ठीक है, सिक्सटीन एंड वन, और सिक्सटीन में से वन गया तो डायरेक्ट फिफ्टीन आ गया, बस इधर ही रुक गए हम। फोर एक्स का स्क्वायर, अब आप माइनस का किसके साथ यूज़ करेंगे और प्लस किसके साथ यूज़ करेंगे, ये माइनस फिफ्टीन चाहिए ना, तो माइनस का सिक्सटीन करेंगे प्लस का वन करेंगे तभी आपको माइनस फिफ्टीन मिलेगा। अगर आप प्लस का सिक्सटीन करें माइनस का वन करें फिर तो आपको प्लस का फिफ्टीन मिलेगा, जो कि हमारी रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए आप इसकी बजाय माइनस सिक्सटीन के साथ लगाएंगे, ठीक है। तो माइनस सिक्सटीन एक्स और प्लस का वन एक्स या सिंपल ही एक्स लिख दें, आपकी मर्जी है, minus four is equal to zero. अब देखें इसका एक ये पेयर बनाएं, दूसरा ये पेयर बनाएं, इन दोनों पेयर्स में से आप लेंगे कॉमन, फोर वन द फोर, फोर फोर द सिक्सटीन होता है, तो फोर का टेबल दोनों पे जाता है तो फोर भी कॉमन आ जाएगा। एक्स का स्क्वायर है इधर और इधर एक्स है तो एक एक्स भी कॉमन चला जाएगा। अब इधर फोर कॉमन चला गया, एक्स के स्क्वायर में से एक्स कॉमन चला गया तो रह गया एक्स, माइनस इधर सिक्सटीन था, फोर वन द फोर, फोर फोर द सिक्सटीन होता है, यहाँ पर फोर आ जाएगा, एक्स कॉमन चला गया हमारे पास। अब इसमें से कुछ ऐसा कॉमन लें कि एक्स माइनस फोर बचे, तो ये पहले से एक्स माइनस फोर है, कुछ भी कॉमन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो फिर हम वन लेंगे, प्लस का वन कॉमन लेंगे, रह जाएगा एक्स माइनस का फोर इज इक्वल टू जीरो। अब क्या करेंगे, इस टर्म में से इस टर्म में अगर हम देखें तो एक्स माइनस फोर की ब्रैकेट कॉमन है, एक्स माइनस फोर पूरी ब्रैकेट ही कॉमन ले लेंगे। अब ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, पीछे रह गया फोर एक्स और प्लस ये ब्रैकेट कॉमन चलेगी, पीछे रह गया वन। अब इन दोनों को इक्वल टू जीरो अलग अलग कर लेते हैं हम, यहाँ पर x minus four is equal to zero कर लें तो एक्स की क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, प्लस का फोर आएगी, ठीक है। और अगर हम बात कर लें फोर एक्स Plus one is equal to zero, तो यहाँ पर हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, four x is equal to minus one, ठीक है। और माइनस वन की जगह पे आपने क्या करना है, एक्स इधर ही रहेगा, फोर उधर जाके हो जाएगा डिवाइड, तो minus one divided by four, ये हमारे पास दो आंसर आ गए, ठीक है। एक क्या आंसर है हमारे पास, ये आया फोर और दूसरा minus one by four, four and minus one divided by four.